हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे नए व्लॉग में और जैसा कि आज आप लोग को पता है कि आज उत्राखंड का लोग पर फूल देई छम्मा देई हैं तो आप सभी को फूल देई छम्मा देई की बहुत बहुत शुब कामना हैं और आज हम इसको सेलिबरेट करने जा बच्चे रेडियो हो रहे हैं आप देखे थोड़े दिर में आपसे मिलते हैं फूल देई छम्मा देई देणी दवार भरवकार यो देई को बारंबार नमसकार दोस्तों उत्राखंड का ये पार्वे छोटे बच्चो द्वारा मनाया जाता है इसमें बच्चे थाली में च फिर नए पत्चों में फूल होता है आम में बौर आता है वो बौरों से घर में सब जगे फुल्यारी फूल खिलते हैं तो बच्चों से फूल तोड़े जाते हैं इसमें बच्चों का रॉल होता है जे फूल बी इनके लाते हैं बच्चे अब फूलों के साथ भी चावल जो तो चावल गूड चना देते हैं लोग उसका हम फिर साम को जुसरे दीन परसाद बनाते हैं उसको साही कहते हैं और उसको पीसा जाता है मिको के मिक्सी में पीसा जाता है फिर उसमें गूड और घीन से पकाया जाता है फिर आंकरी में उसमें गूड डाला जाता है फिर आज पार्टी नहीं है और अज क्या है पहले क्या है बताओ कर दिधी बता आज क्या है क्या है फूल दही तो फूल दही में क्या करते है अर्शी कभी कोई कमी ना हो घर के अंड बंडार में कभी भी कोई भी कमी ना हो इसलिए है ना दिशी तो आप डालो की आप रेडियो कर दो आप रेडियो कर दो कर दो कर्के दो कर दो एंडार men, आप लेडियो कोर डिना दिशी ऩ , आ वो आप दो आक Уीन तो रेडियो उमगे वुच्चचच्चच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्चॉ कि लिएएएक वा ल् Mir यहा कर दूज आठिक्षि को नॅ क्यू विस्टे is śततllen न 2 KNow तूज़ को घार फुल देईze चम्मा देई आगे याला आगे यह ही है अजो दिशी's दिशीव से बहुळेई ।2 बहर जाओ एक चलब परैले पर आपने month चलब तो फूल चलड़ा औराइस चलड़ा राइज से यह secondsN metro खर साटि typically Gymnus तो बोट जो चलब जो चलब हुट का तर से कुलो यहां पर चलब हेले हुट जो घुडवरी बॉहारी गुडौडısı के प्षोल दे चम्मा दे अदो को को वाव अब क्या करोगी पार्टी करोगी इससे पकड़ो ओके बागी में पकड़ों वाव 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 द्रिशी आज तो द्रिशी को मनी मिल गई तो दोस्तों यह वो चावले जो फूल देई में बच्चों ने दोहर पे चड़ाए थे तो इन्हें मैंने रात भर बिक हो दिया था और अब इसकी बने की साही तो दीखिए हमाई चाही कैसे बनाई जाती है पूल देई की तो दोस्तों साही को एक तरीके से हम चावल का हलुआ भी कह सकते हैं जो गुड के साथ पकाया जाता है कहीं लोग साही फूल देई की रात को ही मनाते हैं और कहीं लग जगे साही अगले दिन भी बनाई जाती है तो मैंने इस पर थोड़े इलाइची डाली है और इसे दरद जातन में घी लिया तो मैंने एक कटोरी चावल के लिए तीन चमच घी लिया है अब जब घी गरम हो जाता है तो फिर हम इसमें वो भीगेवे चावल का जो पेस्ट होता है उसको मिलाते हैं और उसको धीरे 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 हलका सा ब्राउन होने तक पकाते हैं जिससे चावल अच्छे से इसमें पक जाए दोस्तो साई भी करित कहीं तरीके से बनाई जाती है अलग अलग जगे अलग अलग तरीके से साई बनाई जाती है और उसका प्रोसीजर भी बिल्कुल अलग होता है हम लगों के यहां साई कुछ इस तरीके से बनाई जाती है अब इसको हलका हलका ऐसी भूनते रहें जब तक ये थोड़ा ब्राउन हो जाए तब तक हमने एक तरफ गुड़ को ग्रेटर में अच्छी से ग्रेट कर दिया है ग्रेट करने से गुड़ के लंज वगेरा डेली वगेरा नहीं बनते हैं बहुत अच्छी से साई में मैके फ़िता हो जाता है अब यहाँ पर हमारी साउए का कलर हलका हलका चेंज होने लग गया है अप्सणे हए गुड़ को एड़ करेंगे गुर्ख कड़ने के बाद विह और टेक्स्च्चर फोड़ा हर्ट उजाता है मदब कि साई थोड़ी सी हार्ट ही हो जाती है तो कुछ लोग इस जगे पर साई बनाने के बाद इसको ऐसी छोड़ देते हैं तो थोड़ी क्रंची नेस इसमें आ जाती है थोड़ा क्रंची सी साई बनती है और इसको बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है अब मैंने इसमें हलका सा इसको सॉफ्ट बनाने के लिए आधा कटोरी दूद मिलाया है तो आधा कटोरी दूद मिलाने के बाद इसमें थोड़ा सा क्रंच कम हो जाता है और थोड़ी सी सॉफ्ट बन जाती है तो वो आपके उपर है कि आप इसमें दूद मिलाना चाहते है या दोस्तों इससे अब तब तक बकाते रहेंगे जब तक ये पूरी तरीके से घी ना छोड़ देगा जैसी ये घी छोड़ देगा तो ये सुखा-सुखा सा हल्वा टैप का बन जाएगा अब देखिए इसने घी छोड़ दिया है और ये अच्छे से पक्के तैयार हो गई है अब इसको हम एक अलग बड़तन में निकाल लेते हैं और हमारी फूल देगी किसाई बनकर रेडी है ये देखिए कितना अच्छा टेक्स्चर आया इसका प्वड़ पोल्ग होरीन है ये आदयाद हूँ कोरो फे हैं